Capital smart city में जो गोल्फ कोर्स के साथ एडजेसेंट मेन रोड है, उस रोड पर भी कितना काम हुआ है। राइट now मैं जिस रोड पे मौजूद हूँ, ये एक बेसिकली डिवाइडर रोड है गोल्फ कोर्स और executive block के दरमियान में। और इस रोड की विड्थ के हवाले से मैं आपको बताता हूँ। ये मेरे लेफ्ट साइड पे जो है ये एंट्रेंस रोड वन है। इस तरफ से अगर आप चक्री साइड से आ रहे हैं तो आप ये वाला रोड यूज़ करते हैं। चक्री वाले गेट सेंटर होके आप इस रोड को यूज़ करते हुए एक्सेस लेके मेन एम टू मोटरवे पे जा सकते हैं 400ft road पे। और ये मेरे साथ लेफ्ट साइड पे जितना एरिया आपको नज़र आ रहा है, ये सारा एरिया जो बनता है ये बनता है एग्जीक्यूटिव का ब्लॉक बी। ये वाटर टैंक हो गया, उसके पीछे आपको मस्जिद नज़र आ रही है, ये सारी एग्जीक्यूटिव के ब्लॉक बी में है। और उसके पीछे आपको कुछ वाइट विलाज हैं पाँच पाँच मरला के एग्जीक्यूटिव ब्लॉक बी में, और कुछ इटसेल्फ जो ग्रे स्ट्रक्चर नज़र आ रहे हैं आपको, जिन पर चुनाई का काम हुआ हुआ है, ये विलाज मेंबर इटसेल्फ खुद बना रहे हैं। इन विलाज पे भी कंस्ट्रक्शन काफ़ी तेज़ी से जारी है। तो अभी सिलिकॉन विलेज के जो मोस्टली एम्प्लॉयज़ हैं वो इन्हीं विलाज में आके टेनेंट बनेंगे, यहीं पे आके रहेंगे और यहीं से आगे काम पे जाएंगे। अब बात करते हैं इस रोड की विड्थ की। ये मेन रोड है, इसकी विड्थ बनती है 180 फीट। इसकी बैक साइड पे सर्विस रोड है और इस साइड भी सर्विस रोड होगी और इसका एडजस्टेंट ये रोड बनती है। अब यहाँ पे रोड की विड्थ बनती है 247 फीट और ये अगर रोड मिला ली जाए बीच में 100 फीट इसकी विड्थ है, ये उससे सेपरेट है तो बन जाती है 347 फीट। अब ये 347 फीट की जो रोड है ये टेक्निकली दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। जिस रोड पे मैं अभी वॉक कर रहा हूँ, ये जो रोड है ये गोल्फ कोर्स के इन विलास के लिए है। यहाँ पे चार चार कनाल के विलास लॉन्च किए जाएंगे आने वाले दिनों में। चार चार कनाल के जो विलास हैं उनकी एक्सपेक्टेड प्राइस 25 करोड़ के आसपास होगी और 25 करोड़ के जो विलास होंगे ये गोल्फ कोर्स की प्रीमिसेस के अंदर होंगे, यानी कि इनकी एक्सेस एंट्री एक पॉइंट से होगी, वो गोल्फ कोर्स का एंट्री पॉइंट होगा। और इन विलास की बैक साइड पे कुछ दो दो कनाल के विलास बनाए जाएंगे। अगर बात करें इस तरफ तो ये जो पॉइंट आपको नज़र आ रहा है जहाँ पे ये बोर्ड इंस्टॉल्ड है, ये वाला एरिया, इस सारे एरिया में लेक व्यू कमर्शियल्स हैं जहाँ पे आठ मरला और चार मरला कमर्शियल प्लॉट्स हैं। आठ मरला कमर्शियल प्लॉट 3.25 करोड़ और चार मरला कमर्शियल प्लॉट 1.95 करोड़ की प्राइस में लॉन्च किया गया था, जो 20% विद possession अवेलेबल है। तो ये वाले प्लॉट्स कमर्शियल के, अगर आप कमर्शियल में ट्रस्टेड हैं तो फेसिंग गोल्फ कोर्स, यानी कि अगर आप इस तरफ देखते हैं तो 25 करोड़ का घर होगा गोल्फ कोर्स के अंदर, और इस तरफ जो अपार्टमेंट बनेंगे वो डेफिनेटली फिर उन्हीं पॉइंट, एक करोड़ का अपार्टमेंट है, दो करोड़ का अपार्टमेंट है, लेकिन उसकी वही वर्थ होगी जो इन विलास की वर्थ है। इनफैक्ट बल्कि ज़्यादा अच्छी वर्थ होगी, क्योंकि ये जो विलास बनेंगे यहाँ पे इस जगह पे कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे इस एरिए में, और अपार्टमेंट से इनके रेट्स का बहुत डिफरेंट है। कहाँ पे दो करोड़ कहाँ पे पच्चीस करोड़, तो ज़मीन आसमान का गैप बनता है।